तो डेढ़ माह पूर्व हुई परीक्षा परिणाम के इंतजार में इक्यावन हजार से अधिक शिक्षक जो MGGS में शिक्षक लगाने का मामला अब अटक गया है। अब निदेशक आशीष मोदी ने कहा है कि कोर्ट के निर्देश मिलने पर ही होगी कार्रवाई। क्या है पूरी खबर? तो विभाग की तरफ से त्वरित कार्यवाही करते हुए परीक्षा की आंसर की जारी कर दी गई थी। परिणाम जारी करने की सारी तैयारियां भी हो गई थी, लेकिन इसी बीच कोर्ट में मामला चले जाने से परिणाम और नियुक्ति नहीं हो सकी। जैसे ही कोर्ट से कोई निर्देश मिलेंगे उसके अनुसार कार्रवाई की जा सकेगी। यह कहना है आशीष मोदी, माध्यमिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर की तरफ से। वहीं एन के मेहता जो सरकारी वकील हैं, उनका कहना है कि यह मामला कोर्ट का है। यह उनसे पर उनसे यह पूछा गया कि क्या पंद्रह अक्टूबर से पहले हियरिंग की जा सकती है, तो उनका कहना है कि हाँ, अर्ली हियरिंग के लिए हम भी प्रयास कर रहे हैं और सरकार भी इस स्तर पर चर्चा कर रही है। एन के मेहता ने इसको लेकर एजी से बात की और शिक्षा सचिव से भी उनकी बात हुई है। जैसा कि आप सभी को पता है कि सत्ताईस सितंबर को कोर्ट केस की सुनवाई नहीं हो सकी। इस, इसका कारण दो बजे बाद में जस्टिस फरजंद अली के द्वारा जयपुर खंडपीठ की याचिकाओं को वीसी से सुनना आ रहा था। अब सुनवाई पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को होगी और तब तक अंतिम सूची पर रोक जारी रहेगी। अधिवक्ता राम प्रताप सैनी पैरवी कर रहे हैं। वहीं जब बारह सितंबर को राजेश के वकील राम प्रताप सैनी के द्वारा आगे की डेट मांगी गई तो और अगली डेट सत्ताईस सितंबर मिली, तो उस दिन सरकारी वकील जो एन के मेहता है, उन्होंने बोनस के मामले में जिले में पदस्थापित अभ्यर्थी के पक्ष में और अपना पक्ष रखा और कहा कि परिणाम और मेरिट निकालने देवें, पर जज साहब ने साफ मना कर दिया। अब देखना जरूरी होगा कि पंद्रह अक्टूबर को क्या अपडेट होता है। जैसे ही कोई अपडेट होगा जल्द हम चैनल के माध्यम से साझा करेंगे।